Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Haryana special educator recruitment 2023 के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हरियाणा में जो SSA और IEDSS के थ्रू वैकेंसी आई थी, तो उनकी भर्ती प्रक्रिया अभी भी चल रही है। और आज फिर एक नया नोटिफिकेशन आया है, जबकि पिछले नोटिफिकेशन में बताया गया था कि सभी कैंडिडेट्स को 22 तारीख को ज्वाइनिंग लेटर आवंटित कर दिए जाएंगे। उसके बाद आज 21 तारीख की शाम को ही विभाग ने एक और नया नोटिस जारी करके तो एक नई सूचना दे दी है और इसमें फिर से एक नई तारीख अभ्यर्थियों को दे दी गई है। तो तारीख पर तारीख ही मिलती जा रही है और यहाँ पे इंसाफ मिलने की कोई दूर दूर तक संभावना नज़र नहीं आ रही। सभी जो भी चयनित अभ्यर्थी हैं उनके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया जा रहा है, क्योंकि ये काफ़ी लंबे समय से भर्ती प्रक्रिया चल रही है और हर बार कोई ना कोई नया सर्कुलर निकाल के और किसी न किसी चीज़ पे ऑब्जेक्शन लगा के तो एक नई तारीख दे दी जाती है। पर अभी तक भी किसी भी कैंडिडेट को ज्वाइनिंग लेटर नहीं दिया जा रहा। कम से कम जो कैंडिडेट सेलेक्ट हो चुके हैं, जिनका सभी कुछ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और कोई ऑब्जेक्शन नहीं है किसी भी चीज़ पे, तो उन कैंडिडेट्स को तो कम से कम ज्वाइनिंग लेटर अभी तक मिल जाने चाहिए थे, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है। आज फिर एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया है डिपार्टमेंट ने और बताएंगे आपको कि उस नोटिफिकेशन में भी क्या कहा गया है। और अगर आप ये मान रहे हैं कि इस नोटिफिकेशन के बाद आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगा, तो वो भी आपकी गलतफहमी है। इसके बाद आपको एक और नया नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, पर ज्वाइनिंग लेटर के लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिलेगा आपको। तो चलिए पहले बात करते हैं कि जो आज एक सर्कुलर आया है उसके बारे में, कि उसमें क्या कहा गया। जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये आज फिर से एक नया सर्कुलर आ गया हरियाणा स्कूल शिक्षा परियोजना परिषद की तरफ से। तो इन्होंने बताया है कि जो 5/9/2023 को इन्होंने एक नया सर्कुलर अपडेट अपलोड किया था डिफरेंट वेबसाइट पे, तो उसमें इन्होंने बताया था कि 18 तारीख तक जिन भी कैंडिडेट के रिमार्क हैं तो उनको वो रिमार्क या तो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट सबमिट करवा के या सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट सबमिट करवा के तो वो हटवाना था। तो 18 नौ 2023 तक का इन्होंने टाइम दिया था और उसके बाद ये बोला था कि 22 तारीख को आपके ज्वाइनिंग लेटर रिलीज कर दिए जाएंगे। पर इस नोटिफिकेशन में ये बताया गया कि कुछ कैंडिडेट हैं जिन्होंने दिए हुए टाइम में अपना ना कोई रिलेवेंट डॉक्यूमेंट दिया है, ना कोई सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट दिया। जबकि पिछले जो नोटिफिकेशन की अगर हम बात करें जो 5 नौ 2023 को आया था, तो उसमें ये साफ साफ लिखा हुआ था कि इसके बाद कोई अदर चांस नहीं मिलेगा किसी भी कैंडिडेट को। वो वीडियो भी है हमारे यूट्यूब चैनल पे और उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो उसमें साफ-साफ लिखा हुआ था कि 18 तक का टाइम दिया जाता है आपको, उसके अलावा कोई भी टाइम नहीं दिया जाएगा और 22 तारीख के आपके ज्वाइनिंग लेटर रिलीज कर दिए जाएंगे 22 तारीख को। पर आज 21 तारीख की शाम को ही ये एक और नया सर्कुलर निकाल के ये इन्फॉर्मेशन देते हैं कि हम दोबारा से फिर कैंडिडेट को एक मौका दे रहे हैं। जैसा कि आप सेकंड पैराग्राफ में देख रहे हो, इन्होंने लिखा therefore on request of the candidates to give them some more time to submit their documents. इन्होंने यहाँ पे बोला कि कैंडिडेट्स ने टाइम मांगा है कि उनको और टाइम दिया जाए। पहली बात तो मुझे ये नहीं समझ आई इसमें कि ऐसा मतलब क्या करना था कैंडिडेट्स को कि उन्होंने और टाइम मांगा। इसमें एक सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट देना था आपको, वो भी डिपार्टमेंट ने अपनी वेबसाइट पे अपलोड किया हुआ था। सिर्फ उसमें 4 फिलिंग द ब्लैंक्स आपको फिल करके देने थे। तो 5 तारीख से 18 तारीख तक का टाइम दिया गया था सभी कैंडिडेट्स को। तो मुझे नहीं लगता कि जिस भी कैंडिडेट्स को अगर उसके पास सभी चीज़ें हैं तो उसने सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट भरने में कोई देरी की होगी। और वो विभाग की साइट पे जो मेल है उस पे मेल करना था सिर्फ, आपको कोई वहाँ पे पोस्ट नहीं करना था, ना जाके वहाँ डिपार्टमेंट में जमा करवाना था। तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी कैंडिडेट ने ऐसा बोला है कि उनको टाइम चाहिए। और अगर किसी कैंडिडेट ने टाइम मांगा है तो डिपार्टमेंट को वो साथ में मेंशन करना चाहिए था। और ये सिर्फ भर्ती को अटकाने की एक इनके पास एक क्रिया है कि ये भर्ती को सिर्फ लंबा खींचना चाह रहे हैं।
सिर्फ ये एक मोहरा है कि जिसके थ्रू भर्ती को ये लंबा खींच सकते हैं। और इन्होंने बताया कि उन्होंने टाइम मांगा है और जैसा कि आप यहाँ पे देख लो, इन्होंने बोला in the view and keeping in view the dearth of special educator in the state. मतलब इन्होंने बोला कि स्पेशल एजुकेटर का हमारे जो हरियाणा स्टेट है उसमें अकाल को देखते हुए मतलब बहुत ज़्यादा कमी है। अकाल का मीनिंग है कि बहुत ही ज़्यादा कमी है स्पेशल एजुकेटर की। तो इन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि एक लास्ट अपॉर्चुनिटी और दी जाए कैंडिडेट को और उनको डॉक्यूमेंट जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म था, सर्टिफिकेट था, वो मेल करने का एक और मौका दिया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम कैंडिडेट को कंसीडर किया जा सके as eligible for the post of special educator. ये सब डिपार्टमेंट अपनी गलतियों को छुपाने के लिए कर रहा बस, क्योंकि वो नहीं चाह रहा कि इसमें कोई बैकलॉग बचे अब की बार, क्योंकि इनके लिए ये जो बैकलॉग की वैकेंसी है उनको कंप्लीट करना इनके गले की फांस बन चुका है, क्योंकि इन्होंने इतनी सारी गड़बड़ियां कर दी हैं इन भर्तियों में, तो इनको इनसे अब ये बैकलॉग फिल नहीं हो रहा। और जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा टाइम, तो जितने भी कैंडिडेट हैं वो सब अवेयर हो रहे हैं। पहले चीज़ों के बारे में नहीं पता था, बट अब जैसे जैसे समय बीत रहा तो कैंडिडेट भी अवेयर हो रहे हैं और इनको पता है कि एक ना एक दिन ये फंसेंगे ज़रूर, क्योंकि जितनी इन्होंने गलतियां की हैं तो उस वो प्रूफ सब हैं, सिर्फ एक लीगल एक्शन लेने की ज़रूरत है। और जिस दिन भी लीगल एक्शन ले लिया इनके ऊपर किसी ने, ये कुछ नहीं कर पाएंगे और ये उस दिन फंसेंगे ही फंसेंगे। तो इसलिए ये चाह रहे हैं कि अब की बार जितने मैक्सिमम कैंडिडेट को ये ले सके और इस बैकलॉग को ख़त्म कर सके, तो जल्दी से जल्दी निपटाने की कोशिश कर रहे हैं ये कि अब की बार ये बैकलॉग ना रहे, और इसीलिए ये इतना टाइम ले रहे हैं। और आपको लगता है, जैसा कि इन्होंने बोला यहाँ पे कि अब उन सभी बचे हुए कैंडिडेट को ये एक और मौका दे रहे हैं, और इन्होंने बोला कि ये मेल मेंशन की है यहाँ पे कि इस मेल पे आप उनतीस नौ दो हज़ार तेईस तक सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट सबमिट करवा सकते हो ताकि आपको कंसीडर किया जा सके। और अगर आप ऐसा नहीं करते हो अब भी, तो आपका जो अभ्यर्थी का जो उसको मौका दिया गया है तो उसको निरस्त कर दिया जाएगा और उसके बाद ये फाइनल लिस्ट लगा देंगे। और इन्होंने साथ में लास्ट लाइन में बोला है कि जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट ये 22/9/2023 को अपलोड कर देंगे। तो आप में से बहुत से साथी जो सोच रहे हैं कि 29 तारीख के बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर मिलेंगे, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला। मैं गारंटी दे रहा हूँ कि आपको 3 महीने से पहले ज्वाइनिंग लेटर मिल जाए तो ये मैं लिख के दे सकता हूँ कि ये अभी भी इस भर्ती को बहुत लंबा खींचेंगे जब तक इनको पूरे कैंडिडेट नहीं मिल जाते। ऐसे ही आपको नोटिफिकेशन पे नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और आप खुद सोच सकते हो कि ये इस वैकेंसी का एडवर्टीजमेंट कब आया था। 2022 में इसका एडवर्टीजमेंट आया था, 23 में इसका पेपर हो चुका है और उसके बाद भी इन्होंने कितना टाइम लगा दिया ज्वाइनिंग लेटर देने में। और संभावना यही है कि शायद इस साल आपको ज्वाइनिंग लेटर मुश्किल ही मिलेगा। बाकी आपके ऊपर है, आप खुद समझदार हो, अपने निर्णय खुद ले सकते हो। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको कोई लीगल एक्शन लेना चाहिए जिसके थ्रू आपको जल्द से जल्द ज्वाइनिंग लेटर मिल जाए तो आप ज़रूर ले सकते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि डिपार्टमेंट दूर दूर तक भी कहीं पे सोच रहा अभी आपको ज्वाइनिंग लेटर देने के। और जितना लेट हो रहे हो आप, आपको नुकसान है। बाकी आप जैसा करना चाहें वैसा कर सकते हैं। ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.